आज हम मावा या खोवा बनाने के जिस तरीके के बारे में बताने वाले हैं, वह आपके लिए बहुत कारगर और फ़ायदेमंद रहेगा। हमारे प्लांट्स अन्य मशीनों या पारंपरिक तरीकों से बहुत अलग हैं, जैसे बिना बिजली के चलना, पानी तथा फ्यूल या ईंधन की बचत महत्वपूर्ण है। यह प्लांट एक स्टीम रिसाइकल बॉयलर से चलता है, जिसमें फ्यूल या ईंधन के रूप में लकड़ी, कोयला, गैस, गोबर गैस या तूड़ी इस्तेमाल होता है। इस बॉयलर में बार बार पानी चढ़ाने की ज़रूरत नहीं होती है, जिसके कारण अट्ठानवे प्रतिशत तक की पानी सेविंग होती है। साथ ही 40 प्रतिशत तक ईंधन की भी बचत होती है। हमारे बॉयलर की खासियत यह है कि बॉयलर से स्टीम 160 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर स्टीम पाइपलाइन से होते हुए कढ़ाई के पैंदे में जाती है और कढ़ाई को गर्म करने के गर्म करके 120 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर स्टीम कढ़ाई से वापस बॉयलर में चली जाती है। यह पूरा काम Automatic है। बॉयलर में स्टीम पाइपलाइन या स्टीम रिसाइकल लाइन द्वारा पूरा क्लोज सर्किट में काम करती है। हमारे बॉयलर में पानी चढ़ाने के लिए PUMP की ज़रूरत नहीं होती है और ना ही किसी पानी के टैंक की ज़रूरत होती है। इस बॉयलर में स्टीम ऑपरेटेड कढ़ाइयाँ सेट होती हैं, जो कि Automatic और सादा दोनों ही प्रकार की होती हैं। हमारी Automatic कढ़ाई में 100 लीटर दूध को गर्म कर सकते हैं और 20 लीटर दूध का मावा 25 से 22 से 25 मिनट में बनके तैयार होता है। इस Automatic कढ़ाई में 100 लीटर दूध का मावा बनाने के लिए 22 से 25 किलो लकड़ी की लागत लगती है, जो कि अन्य प्लांटों से या पारंपरिक तरीकों से मावा बनाने की लागत से बहुत ही कम है। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।